हेलो एवरीवन, आज है 20 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta के बारे में। 470 475 रुपए का शेयर है, साढ़े पाँच परसेंट की तेज़ी आई है क्योंकि एक अच्छी खबर आई, शेयर में तेज़ी आ गई। जबकि अगर आप पिछले एक महीने का ग्राफ देखोगे तो भाई साहब गिरावट यहाँ पर ज़रूर थी, चार सौ चार सौ सत्रह रुपये पर भी गया था ये, तेज़ी दिखाई यहाँ पर 460 पे गया, कंसोलिडेट कर रहा था, उसी रेंज के आसपास भटक रहा था। एक आज एक बड़ी तेज़ी आई क्योंकि एक खबर आ गई। हालांकि खबर उतनी बड़ी नहीं है लेकिन कुछ ज़्यादा ही मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल गया। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शेयर प्राइस देखा जाए तो एक महीने में तकरीबन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है, लेकिन एक साल में खूब पैसा बनाकर दिया भी है। एक्चुअली पिछले छः महीने में पैसा यहाँ पर बना है, ढाई सौ रुपये से ऐसा भागा ऐसा भागा पाँच सौ पे गया ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो जब ये 200 से 250 की रेंज में था, कई सारे मेरे videos भी थे कि खरीदारी कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिहाज से, लेकिन जैसे ही 450 रुपये का लेवल तोड़ा, मैंने कहा था कि अभी मैं उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड यहाँ पर नहीं हूँ। और हालांकि गिरावट हमें देखने को मिली भी थी। देखो मेटल सेक्टर का ये है कि यहाँ पर साइकिल वाइज चलता है सब कुछ, ठीक है। ग्लोबल चीज़ों का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है यहाँ पर ज़रूर है, और तेज़ी उसके चलते देखने को मिली, लेकिन जब भी कोई बहुत बड़ी तेज़ी आती है तो बाद में गिरावट भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अगर आप Vedanta का शेयर पिछले पाँच साल का ग्राफ देखो तो 175% का ग्रोथ है, लेकिन लेकिन डिविडेंड भैया भर भर के दिया है। अगर आप डिविडेंड को भी काउंट करोगे तो शायद 2000% का ग्रोथ होगा यहाँ पर। इतना ज़्यादा डिविडेंड इसने पिछले पाँच सालों में आपको पे करके दिया है। तेज़ी की जो सबसे बड़ी वजह है वो यही है कि भैया हज़ार करोड़ रुपए रेज करने वाले हैं ये प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू, और उसके चलते शेयर में तेज़ी आई है। अगेन हज़ार करोड़ कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है इनके लिए, लेकिन यहाँ पर बात यह है कि कंपनी जो है वो लगातार डेट से जूझ रही है, पैसे इनको चुकाने हैं आने वाले टाइम में। तो इवन इन्होंने Vedanta के शेयर्स भी बेचे हैं, गिरवी भी रखे हैं। हिंदुस्तान जिंक जिसमें ये प्रमोटर है वहाँ के भी शेयर्स इन्होंने गिरवी रखे हुए हैं। यहाँ पर खबर आई कि वह कंपनी ने बोर्ड ने अप्रूवल दे दे दिया है कि एक लाख डिबेंचर के तौर पर with face value of one lakh each, और यहाँ पर हज़ार करोड़ रुपए रेज करने का प्लान है, जो कि देखो अच्छी बात है। और इतना ही नहीं, कंपनी भैया डी मर्जर से भी गुजरने वाली, एक की छः कंपनी यहाँ पर बनने वाली है फ्यूचर में, तो वो चीज़ भी है यहाँ पर। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर ने अश्योर किया है कि उनका कोई प्लान नहीं है डाइल्यूशन का, और ये भी उन्होंने बताया है। अभी इनकी जो होल्डिंग है वो 61.95% की है, और अभी और कोई डाइल्यूट ये नहीं करने वाले हैं अपने शेयर्स को। At the point of the time there is nothing on the card to take our holding down. उनका कहना है कि भैया और शेयर्स ये नहीं बेचेंगे, 61.50% से और नीचे नहीं बेचेंगे। ऑलरेडी 70% से लगातार ये बेच रहे हैं और होल्डिंग ये बेचने नहीं वाले हैं। और मर्जर भी, सॉरी डी मर्जर भी यहाँ पर होने वाला है बहुत जल्दी। अगर बात करिए वॉल्यूम्स की तो 2 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स आज हमें यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए। पाँच सौ छः रुपये तक का लेवल इसने हाल फिलहाल में क्रॉस करा था।
और यहाँ पर मार्केट कैप देखो तो 1,75,000 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी को लेकर देखें तो भैया according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है। डिविडेंड की मैं बात करूँ तो यहाँ पर अच्छा खासा इस साल भी इसने तकरीबन ग्यारह रुपये का डिविडेंड पे करा है, अच्छा डिविडेंड है ये। पिछले साल अगर आप देखो तो भाई साहब चार बार पे किया था, पहले बारह रुपये पचास पैसे, फिर बीस रुपये पचास पैसे, फिर अट्ठारह रुपये पचास पैसे, फिर ग्यारह रुपये। ये वो कंपनी है, ये वो शेयर है जो कोविड के टाइम पर साठ पैंसठ पर ट्रेड कर रहा था, ठीक है। तो भाई साहब डिविडेंड तो भर भर के पे करे हैं, इवन 2022 में, 2020 में, 2021 में भर भर के डिविडेंड पे करा था इसने, भर भर के। और जहाँ तक यहाँ पर बात करी जाए वैल्यूएशन को लेकर तो 40 का पी है, महंगा है, सेक्टर पी 30 का है। थोड़े से करेक्शन यहाँ पर एक्सपेक्टेड है और वो आने चाहिए मेरे हिसाब से। वो एक हेल्थी करेक्शन होगा, वो कोई ख़राब करेक्शन नहीं होगा। हालांकि लॉन्ग टर्म के लिहाज से यहाँ पर तेज़ी की एक वजह ये भी रहेगी कि भाई साहब डीमर्जर होगी, छः अलग अलग कंपनी होगी, सबके बोनस शेयर सबको मिलेंगे वहाँ पर, और हो सकता है कि कंपनी अपने डेट को चुकाने के लिए कुछ कंपनी बेच भी दे। जैसे कि बीच में इनका प्लान था कि भैया इनका जो जिंक का जो बिजनेस है, इंटरनेशनल जिंक का बिजनेस है, वो अपनी ही कंपनी हिंदुस्तान जिंक को बेच दे, लेकिन गवर्नमेंट की भी बहुत बड़ी होल्डिंग है हिंदुस्तान जिंक में, तो गवर्नमेंट ने ये डील होने नहीं दी और उसके बाद यहाँ पर ज़्यादा प्रेशर बनना शुरू हुआ था। जहाँ तक फाइनेंशियल्स देखो तो भैया उतने अच्छे नहीं आ रहे हैं। अभी लास्ट क्वार्टर में इनका जो प्रॉफिट था वो सिर्फ 1370 करोड़ का था, जो कि कम है, कम है। कंपनी को ज़्यादा प्रॉफिट कमाना पड़ेगा तब जाके ये इतने जो भारी भरकम डिविडेंड पे आउट कर रहे हैं उसको जस्टिफाई कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। ये रेवेन्यू छत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास का, जो कि कोई ग्रोथ नहीं कह रहा है, यहाँ पर कोई ग्रोथ नहीं दिखा रहा है। ये एटलीस्ट अगर देखें तो थोड़ा बहुत डिक्लाइन भी है और प्रॉफिट में तो और भी डिक्लाइन है। तो देखा जाए तो जो नंबर्स आ रहे हैं वो उतने ज़्यादा एक्साइटिंग नहीं है, नंबर एक्साइटिंग यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो 61.95% की है और अब प्रमोटर ने, मैनेजमेंट ने बोला है कि भैया और अपनी होल्डिंग को ये लोग नहीं बेचेंगे। पहले 68% की थी, इवन उससे पहले 69% की थी, तो लगातार बेच बेच के 61.95 पर आए। अब बोला है कि और क्वांटिटी हम नहीं बेचेंगे, जो कि अच्छी बात है, नहीं बेचनी चाहिए। इंस्टीट्यूशंस की अगर आप बात करो 3.55% यहाँ पर म्यूचुअल फंड के पास है, 9.60% डोमेस्टिक के पास है, 8.78% एफ I S लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की यहाँ पर बात करें तो 16.13% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर 11.58% पर जो अदर पार्टीज़ है वो 4.55% का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ Vedanta को लेकर तो अगेन मैं कहूँ कि कंपनी ख़राब नहीं है। अगर यहाँ से ये गिरावट दिखा भी देगा, 400 पे चला भी जाएगा तो वापस बाउंस बैक करेगा, वापस तेज़ी दिखाएगा। और लॉन्ग टर्म के लिहाज से मैं मानता हूँ कि जो भी डेट को लेकर कंसर्न्स है, जो कि डेफिनेटली है, ठीक है, डेट को लेकर डेफिनेटली यहाँ पर कंसर्न्स है, तो वो सॉर्ट आउट होते नजर आएंगे आने वाले टाइम में।
मेरे हिसाब से कंपनी के पास इनफ पैसा है ऑलरेडी, इनफ कह सकते हैं कि जो इनके बिजनेसेस है अगर वो उसको भी बेचेंगे तो अच्छा खासा पैसा आ ही जाएगा। और डेट की जहाँ तक बात करी जाए तो ऑलरेडी पिछले कुछ टाइम में बहुत सारा कर्जा चुकाया है। आने वाले टाइम में कंपनी का प्लान है ऑलमोस्ट डेट फ्री होने का, जो कि डेट फ्री की तरफ कंपनी जा भी रही है। लेकिन हाँ, बहुत सारे डेट की जो मैच्योरिटीज़ है वो बहुत जल्दी आ रही है, वो इनको चुकाने हैं। 2024-2025 काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इनके लिए। अगर सक्सेसफुली ये लोग पैसा रेज कर पाते हैं, डेट को चुका पाते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी इनके लिए, चीज़ें बेहतर होती नजर आएगी। लेकिन अगर नहीं कर पाएंगे तो दिक्कत भी होगी। तो यहाँ पर चीज़ें अगर आप देखो Vedanta में तो पॉसिबिलिटीज़ के ऊपर है कि कितना सक्सेसफुली अपने डेट को हैंडल कर पाते हैं फ्यूचर में और कितना सक्सेसफुली उसे बाहर आ पाते हैं। अगर बाहर आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आते तो दिक्कत होगी यहाँ पर। तो उसके ऊपर चीज़ें यहाँ पर डिपेंड करेगी। लेकिन मुझे लगता है कि बहुत सारा पैसा है इनके पास और स्पेसिफिकली अगर आप देखो तो असेट्स बहुत सारे हैं इनके पास जो इसको ये बेच सकते हैं आने वाले टाइम में। लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से मुझे ये महंगा लगता है और इवन मैं यही कहूँगा कि जो असली प्राइस मुझे लगता है ख़रीदारी का वो शायद 400 से 420 रुपये के आसपास का। अब काफ़ी लोग बोलेंगे भूल जाओ कभी नहीं जाएगा, ठीक है ना जाए, लेकिन महंगा खरीदने की गलती मत करना स्पेसिफिकली मेटल सेक्टर में, क्योंकि मेटल सेक्टर में जब तेज़ी आती है अंधाधुंध तेज़ी आती है और जब गिरावट आती है तो वैसे ही अंधाधुंध गिरावट आती है। अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखोगे तो आपको पता चलेगा कि अंधाधुंध तेज़ी, अंधाधुंध गिरावट, अंधाधुंध तेज़ी, गिरावट, तेज़ी, गिरावट, तेज़ी, गिरावट, तेज़ी है, मैं गिरावट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर। और अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस यहाँ पर नहीं है ये। और अगर आप चाहते हैं कि इनकी एक और कंपनी है हिंदुस्तान जिंक, उसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो इसका नाम लिखिएगा, क्योंकि ये अभी हाल फिलहाल में 800 रुपये का लेवल छू कर आया था भाई साहब। बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर थी। अगर आप 6 महीने का ग्राफ देखोगे तो ये था 300 रुपये के भी नीचे और 800 का लेवल छू दिया था इसने, वो भी 2 महीने से भी कम के टाइम में। अब लगातार यहाँ पर भी गिरावट चल रही है Vedanta की तरह ही। आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर बात करूँ तो कमेंट में नाम लिखिएगा, जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। और Vedanta को लेकर मैं इतना ही कहूँगा कि मैं वेट एंड वॉच करने की ही बात करूँगा, अभी यहाँ पर जल्दबाजी मत करना इस कंपनी को लेकर। हालांकि लॉन्ग टर्म का आउटलुक काफ़ी अच्छा जिनके पास है वो होल्ड कर सकता है, ठीक है, बेचने की सलाह नहीं है, होल्ड कर सकता है, लेकिन फ्रेश एंट्री के लिए मुझे लगता है कि करेक्शन यहाँ पर ज़रूरी है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल में अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.